Welcome to GATE strategy series. आज है DAY 2 आउट ऑफ 29 डेज और आज के स्ट्रैटेजी का नाम है ROUND LOGIC। अक्सर बहुत सारे स्टूडेंट्स कंप्लेन करते हैं कि सर गेट का पेपर लेंदी था, हमसे पेपर छूट गया। 65 क्वेश्चन थे पर हम तो 50 क्वेश्चन ही सॉल्व कर पाए, बाकी 15 क्वेश्चन तो देख भी नहीं पाए। फिर पता चला वो 15 क्वेश्चन में काफ़ी ईजी क्वेश्चन थे, हमसे वो छूट गए। तो कुछ स्टूडेंट्स कहते हैं सर एप्टीट्यूड सेक्शन में ही 45 मिनट्स चला गया, फिर तो टाइम ही नहीं बचा। कुछ स्टूडेंट्स कहते हैं सर एक दो क्वेश्चन ऐसे कठिन थे कि उसी में 20 मिनट चले गए और पता भी नहीं चला। फिर जब टाइमर को देखा सर सिट्टी पिट्टी गुल हो गई, क्योंकि अब इतने कम टाइम में इतना सारा क्वेश्चन कैसे बना है। और ऐसे आपने टेस्ट सीरीज़ में भी अनुभव किया होगा कि कई बार आपसे अनजाने में कुछ सवालों में 10 से 15 मिनट वेस्ट हो जाते हैं। तो अगर आप भी इन सारे प्रॉब्लम से जूझ रहे हो तो ROUND LOGIC यही आपका सोल्यूशन है। अब वो ROUND LOGIC क्या है ध्यान से सुनना, विथ प्रूफ मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले ROUND LOGIC कहता है कि पेपर को 3 अटेम्प्ट में सॉल्व करो। राउंड 1 में सॉल्व करो, फिर राउंड 2 में और राउंड 3 में। जब राउंड 1 में सॉल्व कर रहे हो तो वैसे क्वेश्चंस पिक करो जो लेस देन 1 मिनट में सॉल्व हो जाए। अब वो कैसे पता चलेगा मैं आपको विथ एग्जाम्पल बताऊंगा। फिर राउंड 2 में उन सवालों को पिक करो जिसमें आपको कॉन्सेप्ट आता है। ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कॉन्सेप्ट आपको आता है और आपको पता है कि इसमें कैलकुलेशन इन्वॉल्व है, सो 1 से 2 मिनट लग जाएंगे to get the answer. Round 3 में वो सवाल को चूज करो जिसमें आपको लगता है बहुत ही ज़्यादा थॉट प्रोसेस हमको लगेगा, तो हम राउंड 3 में उसको सॉल्व करेंगे। या आउट ऑफ दी बॉक्स है, ठीक है, पता ही नहीं कुछ क्या करना है, या आपको ऐसा हल्का सा फील आ रहा है कोई क्वेश्चन पढ़ने में 1 मिनट, थॉट प्रोसेस में 1 मिनट, सॉल्व करने में 1 मिनट, तो कहीं ना कहीं ये 2 मिनट से ज़्यादा ही कंज्यूम करने वाला है सवाल, तो उसको राउंड 3 में सॉल्व करना। अगर आप इस LOGIC को यूज़ करते हो आप आराम से पूरा गेट पेपर अटेम्प्ट कर पाओगे। देखो ध्यान से देखना, इन टोटल आपके पास 65 क्वेश्चन है और 180 मिनट आपको मिलने वाले हैं। सो 180 डिवाइड बाय 65 क्वेश्चन, 2.76 मिनट्स आपको पर क्वेश्चन मिल रहे हैं। अब 2.769, राइट, ये इतने मिनट पर क्वेश्चन, ये नीड नहीं है फॉर एवरी क्वेश्चन। हर क्वेश्चन इतना समय डिमांड नहीं करता है, इसलिए टाइम मैनेजमेंट ये कहता है कि आसान सवालों में समय बचाओ ताकि जो मीडियम लेवल के सवाल है उसमें आप अच्छे से सॉल्व कर सको, जो इस टाइम फ्रेम के अंदर ही हो रहा है, और जो वेरी टफ क्वेश्चन है उसके लिए आप अच्छा खासा टाइम दे सको, थॉट प्रोसेस में, कैलकुलेशन में, सिंप्लीफिकेशन में, सब कुछ के लिए, ठीक है। अगर इस LOGIC का इस्तेमाल करोगे कभी भी आपका पेपर छूटेगा नहीं, कभी भी आप ये कंप्लेन नहीं करोगे कि 20 मिनट एक सवाल के लिए चला गया, कभी भी आप ये नहीं कहोगे कि ईजी क्वेश्चन में गड़बड़ी कर दी, कभी ऐसा प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए अब इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते हैं। ये GATE 2023 का पेपर है, जैसे आप देख सकते हो माइनिंग इंजीनियरिंग का, ठीक है। सबसे पहले एप्टीट्यूड सेक्शन आता है।
अब जैसे ही आपने पहला सवाल पढ़ा तो पहला सवाल पढ़ते ही आपको समझ में आ गया ना, ये तो राउंड वन का सवाल है, ये तो पढ़ करके हम सॉल्व कर सकते हैं। The line ran dash the page right through the centre and divide the page into two, across yes, off the page तो कभी उसको डिवाइड नहीं कर पाएगा, ठीक है। बिटवीन दी पेज इतना प्रिसीजन से कोई नहीं करता है, है ना, पेपर ही फाड़ना है ना। अबाउट दी पेज गलत, ठीक है। सो यहाँ पर एक मिनट के अंदर ये सवाल बनाया जा सकता है, इसलिए ये राउंड वन का सवाल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Kind is to dash, often is to seldom. अब यहाँ पर ऑफन यानी आप बहुत बार कर रहे हो, जैसे Instagram पर बहुत बार समय वेस्ट करते हो। सेल्डम यानी पढ़ाई, कभी-कभी आप पढ़ाई करते हो, तो सेल्डम यानी वेरी लेस फ्रीक्वेंसी, ऑफन यानी वेरी हाई फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ पर आप ऑपोजिट देख पा रहे हो, तो काइंड का ऑपोजिट क्या है? Shrenik सर काइंड हार्टेड है, बट उनके स्टूडेंट्स कैसे हैं? क्रांतिकारी, क्रूअल है, है ना, कुछ अगर अनबन हो गई तो लड़ने झगड़ने आ जाते हैं। So cruel is right, variety, type, kind red ये गलत है, ऑपोजिट आपको चाहिए था। तो ये भी लेस देन वन मिनट के अंदर सॉल्व होता है, तो आप देख पा रहे हो ये भी राउंड वन का सवाल है। तो इनको बनाते हुए आगे चलो। अब देखो ये सवाल आ गया, क्या ये भी राउंड वन कहेंगे sir ji? In how many ways can cells in a three cross three grid be shaded such that each row and each column have exactly one shaded cell. जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, इस कॉलम में एक ही शेड है, इस रो में एक ही शेड है। वैसे उन्होंने एक एग्जाम्पल यहाँ पर बनाया है, और भी एग्जाम्पल बनाए जा सकते हैं। जैसे मान लो कि मैं ऐसे कर लूँ तो ये शेड, ये शेड, ये शेड, ये भी तो एग्जाम्पल है ना। तो ऐसे कितने हम बना सकते हैं वो पूछ रहे हैं टू थ्री सिक्स नाइन। अब देखो यहाँ पर थॉट प्रोसेस भी है, है ना, कंसेप्ट अगर लगाना है फॉर्मूला तो वो भी सोचना पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं टाइम टेकिंग है, तो राउंड वन तो नहीं है। हाँ, अब मैं ये ज़रूर कहूँगा कि आउट ऑफ बॉक्स नहीं है, इसको सॉल्व किया जा सकता है कॉम्बिनेशन के LOGIC से भी या फिर एग्जाम्पल्स पैटर्न क्रिएट करके भी। चाहो तो एक से दो मिनट में भी बना सकते हो या दो से ज़्यादा भी किसी को लग सकता है। तो ये राउंड टू या राउंड थ्री ये सब्जेक्टिव है, ये आपके ऊपर है, आपको जैसे लगता है, पर राउंड वन में नहीं बनाना है। तो समय सेव हो गया। क्या सिखाया था कि राउंड वन में लेस देन वन मिनट वाले ही क्वेश्चन को पिक करो, ये नहीं है आगे बढ़ो, ठीक है। फिर इसको देखा, इसमें भी if n number of balls कहीं ना कहीं कैलकुलेशन है, राउंड वन नहीं है, आगे बढ़ो, ठीक है। ये वाला consider a circle with origin, two operations are allowed on the circle, operation one scale independently along X and Y axis, scale करना है, रोटेशन करना है, ईजी है। अगर स्केल और रोटेशन करेंगे तो ओरिजिन पर ही चीज़ें रहेगी, ओरिजिन से तो भागेगी नहीं। जो यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर ओरिजिन से शिफ्ट हो गया, यहाँ पर शेप गड़बड़ी हो गई, ठीक है, और यहाँ पर भी ओवल शेप हो गया, ऐसा होगा नहीं। जब आप स्केल करोगे है ना एक्स के रिस्पेक्ट में तो ऐसा स्केल होगा एलिप्स, वाई के रिस्पेक्ट में करोगे तो ऐसा होगा। कभी भी ऐसा इस प्रकार से आपका शेप नहीं बनेगा या इस प्रकार से, ठीक है। तो सी और डी तो वैसे ही गलत है।
और रोटेशन करोगे तो रोटेशन से क्या ही होगा, है ना, मतलब अगर इस प्रकार से रोटेशन करोगे तो ऐसा बन जाएगा जो हमको यहाँ पर दिखाई दे रहा था, है ना। तो यहाँ पर ऑप्शन ए तो ऐसे ही बन रहा है लेस देन वन मिनट, तो ये राउंड वन का सवाल है क्योंकि लेस देन वन मिनट के अंदर सुलझाया जा सकता है, इसको राउंड टू में नहीं भेजना है। अब देखो ये पैराग्राफ ऑब्वियसली राउंड टू का सवाल है, इसको अभी नहीं करना है। ये वाला भी कैलकुलेशन है राउंड टू का, अभी नहीं करना है, ठीक है। ये वाला भी पैराग्राफ है राउंड टू, अभी नहीं करना है। अच्छा इसको देखा तो ये भी ईजी है, इसको भी बना लो, ठीक है। <coughs> तो आपको ऐसे एनालाइज करते हुए चलना है कि कौन सा इजी है जो अभी सॉल्व हो सकता है, कौन सा टफ है जो बाद में करना है। और ऐसे करते करते फिर ऐसा नहीं कि सिर्फ ये एप्टीट्यूड के लिए, फिर कोर के लिए भी है, ऐसे आप स्विच करते रहो। अब ये माइनिंग का कोर है जो हमको आता नहीं। अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा कैलकुलेशन है, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स है, तो इसको मैं राउंड टू में भेजूंगा। एकदम से राउंड वन में वो रखूंगा जो देख करके सॉल्व हो जाए। ये देखो ये देख करके सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। E of three x minus five y, इसका आंसर क्या है? ईजी है, E of three x plus E of minus five y, constant बाहर निकाल सकते हैं, so three times E of x, constant यहाँ पर माइनस फाइव आ जाएगा बाहर, सो ई ऑफ वाई हो गया, ऑप्शन ए इज करेक्ट. कितना समय लगा? लेस देन वन मिनट। जो लेस देन वन मिनट है उसको राउंड वन में बनाना है, बहुत सिंपल है। जिसको टाइम लगेगा उसको राउंड टू में भेजना है, so on and so forth, पूरा पेपर ऐसे एनालाइज करना है, ठीक है। फिर राउंड टू में जाओगे, कंसेप्चुअल कैलकुलेशन वाले सवाल बनाओगे, और राउंड थ्री में थॉट प्रोसेस वाले, आपको कंसेप्ट आता है बट सोचना काफ़ी पड़ रहा है, फिर एक टेक्निक को चूज़ किया, अप्लाई किया, सॉल्व किया, सिंप्लीफाई किया, आंसर आया। पक्का दो मिनट से ज़्यादा लगेगा, उसमें पता चल ही जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से जाओगे, कभी भी गड़बड़ी नहीं होगी। कमेंट करके बताना जो भी आप जनवरी में देख रहे हो ये वीडियो, जो भी टेस्ट सीरीज लिखने बैठोगे अभी, उसमें ये LOGIC यूज़ करना और कमेंट करके बताना हाउ इज़ इट वर्किंग. जो स्टूडेंट्स पहले से जुड़े हुए हैं, डू लेट मी नो आपको ये LOGIC कैसा लगता है, ये टेक्निक कैसी लगती है, क्या इंप्रूवमेंट आ रही है या नहीं आ रही है, या आपके जो सजेशंस और सुझाव है वो भी आप कमेंट में बता सकते हो, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट टेक्निक में, नेक्स्ट पार्ट में, जहां पर और भी डिस्कशन मैं करूंगा रिगार्डिंग वेरियस टॉपिक्स। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जो मैंने डे वन वाला वीडियो है वो बनाया था, उसमें कमेंट किया था कि सर ये ये प्रॉब्लम भी है, इस पर भी स्ट्रैटेजीज बनाओ, तो अपकमिंग वीडियोस उसी पर होगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching the video.